C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा चार की पाठ्य पुस्तक हमारे Aas Paas का पाठ सत्ताईस, Koshish Kamyab, पृष्ठ 210 chuskit का सपना। chuskit के लिए आज बहुत ख़ास दिन है। इतना ख़ास कि उसे रात को नींद ही नहीं आई। जानते हो क्यों? chuskit दस साल की हो गई है, पर आज पहली बार स्कूल जा रही है। कितने सालों से वह इस दिन का इंतज़ार कर रही थी। स्कूल chuskit के घर से बहुत ज़्यादा दूर नहीं है। वहाँ पहुँचने के लिए बस बड़ी सड़क से होकर झील के साथ साथ चलते जाओ। पॉपुलर के पेड़ के पास से झील पार कर लो। फिर थोड़ी सी चढ़ाई और पहुँच गए school. Laddakh के स्किटपोपुल गाँव के सभी बच्चे ऐसे ही स्कूल पहुँचते हैं, बस chuskit को छोड़कर। पृष्ठ 211 इस पृष्ठ पर Laddakh के कुछ चित्र हैं और साथ ही अपने पिताजी के पीठ पर बैठी हुई chuskit का भी चित्र है। पृष्ठ 212 तुम कैसे स्कूल जाते हो? पता करो, Laddakh कहाँ है? वह कैसा इलाका है? पहले पहले तो chuskit को भी पता नहीं था कि वह दूसरे बच्चों से कैसे अलग है। धीरे धीरे उसे लगने लगा कि वह अन्य बच्चों की तरह सभी काम नहीं कर पाती, कारण उसकी टांगें। उसके जन्म के समय से ही उसकी टांगों में खराबी थी। chuskit की कुर्सी। chuskit पूरा पूरा दिन खिड़की के पास बैठी ड्राइंग बनाती रहती। उसकी माँ आमाले कहती थी कि वह सबसे सुंदर ड्राइंग बनाती है। इससे chuskit खुश हो जाती थी। एक दिन उसके पिताजी आबाले उसके लिए पहियों वाली कुर्सी ले आए। chuskit ने जल्दी ही अपनी कुर्सी को आगे पीछे घुमाना सीख लिया। chuskit की खुशी का कोई ठिकाना न था। अब उसके पिताजी को उसे हर जगह उठाकर नहीं ले जाना पड़ता था। जब मन करता, वह आमाले से कहती कि वे उसे उस कुर्सी पर बिठा दें। फिर वह अपनी कुर्सी चलाकर बाहर आँगन में आ जाती। chuskit हर सुबह बच्चों को देखती थी। बच्चे हँसते, खेलते, मज़े करते हुए स्कूल जाते थे। उसका भी मन करता था कि काश वह भी उनमें शामिल हो जाए। पृष्ठ 213 एक दिन अब्दुल उसके घर चिट्ठी पहुँचाने आया तो उसने पूछा, chuskit, तुम स्कूल क्यों नहीं आती? chuskit ने बहुत उदास होकर जवाब दिया हम्म आबा ले मुझे रोज़ रोज़ उठाकर स्कूल नहीं ले जा सकते। मैं अपनी कुर्सी चलाकर भी नहीं जा सकती। स्कूल जाने का रास्ता इतना उबड़ खाबड़ जो है। मैं नदी भी कैसे पार कर सकती हूँ? अब्दुल ने पूछा, क्या तुम स्कूल जाना चाहती हो? chuskit का मन उछल पड़ा। वह बोली, क्यों नहीं क्यों नहीं? मैं भी तुम सबकी तरह स्कूल जाना चाहती हूँ, पढ़ना चाहती हूँ, खेलना चाहती हूँ। मेमेले यानी दादाजी ने उसे उसी समय टोक दिया। वे बोले, chuskit, सपने देखना छोड़ दो। तुम जानती हो यह मुमकिन नहीं है। बच्चों, तुम्हें स्कूल में क्या-क्या करना अच्छा लगता है? क्या तुम्हें स्कूल जाना अच्छा लगता है? यदि तुम कभी स्कूल नहीं जा पाते तो तुम्हें कैसा लगता? एक उपाय। अब्दुल chuskit के घर से चला गया, परंतु वह उसके बारे में सोचता रहा। उसने एक बहुत बढ़िया तरीका सोचा chuskit को स्कूल पहुंचाने का। फिर क्या था, वह हेडमास्टर साहब और सब अध्यापकों के पीछे पड़ गया और अपनी बात मनवाकर ही रहा। अब उन सब का एक ही काम था, chuskit की परेशानी को आसानी में बदलना। उन्होंने मिलकर तरीका ढूंढ लिया जिससे chuskit अपनी पहियों वाली कुर्सी को स्कूल के रास्ते पर चला सके। पृष्ठ 214। इसके लिए ऊबड़-खाबड़ रास्ते को समतल करना था। बच्चों की एक टोली उसके घर के सामने वाली ऊबड़-खाबड़ ज़मीन को ठीक करने में लग गई। दूसरी टोली नदी के पास वाली ज़मीन को। परंतु अभी एक समस्या और थी, chuskit नदी कैसे पार करेगी? इसके लिए बड़े बच्चों ने अध्यापक की मदद ली। उन्होंने लकड़ी की फट्टियों से नदी पर पुलिया बनाई। बच्चों ने हंसते खेलते खुशी-खुशी यह काम किया। वे सभी चाहते थे कि chuskit जल्दी ही स्कूल जाए।
chuskit के आमाले और आबाले भी कहाँ पीछे रहने वाले थे। उन्होंने सभी को गर्मा गर्म चाय पिलाई और बिस्कुट खिलाए। वहीं बैठे chuskit के मेमेले की आँखों में खुशी के आँसू थे। इसलिए नहीं कि वे दुखी थे, परंतु इसलिए कि वे बहुत खुश थे। शाम होते होते सारा काम हो गया। सभी बच्चे बहुत खुश थे, पर सबसे ज़्यादा खुश थी chuskit. उसका सपना अब पूरा होने वाला था और आज वह दिन आ ही गया। chuskit जल्दी जल्दी तैयार हो रही है स्कूल जाने के लिए। वह अब और इंतज़ार नहीं कर सकती। पृष्ठ 215। बच्चों बताओ, chuskit किस किस की मदद से स्कूल पहुँच पाई? अगर तुम अब्दुल होते तो तुम क्या क्या करते? chuskit स्कूल तो पहुँच गई, परंतु स्कूल के अंदर उसे कुछ परेशानियाँ हो सकती हैं। बताओ कौन कौन सी? अगर तुम chuskit के दोस्त होते तो उसकी मदद कैसे कैसे करते? क्या तुम्हारे स्कूल में पहियों वाली कुर्सी के लिए रैंप बने हैं? क्या तुम्हारे घर के आसपास कोई ऐसा बच्चा रहता है जिसे किन्हीं कारणों से स्कूल जाने में परेशानी हो रही हो? क्या तुम उस बच्चे की मदद करना चाहोगे? कैसे? अपने घर के आसपास की इमारतों को देखो। क्या उनमें पहियों वाली कुर्सी अंदर ले जाने की सुविधा है? आओ बनाकर देखें। रैंप और पहियों वाली कुर्सी का चित्र कॉपी में बनाओ। तुम भी अपना एक पुल बनाओ। इसके लिए सामान तुम्हें अपने आसपास ही मिल सकता है, जैसे आइसक्रीम की डंडियाँ, प्लास्टिक के चम्मच, छोटी डंडियाँ, रस्सी, सुतली आदि। अपने सारे दोस्तों को भी पुल बनाने के लिए कहो। अब समूह के साथ मिलकर एक मॉडल बनाओ। मॉडल में खेत, नदियाँ, पर्वत, सड़क और रेल की पटरियाँ बनाओ। इसके लिए तुम चिकनी मिट्टी, रेत, कंकड़ पत्थर के टुकड़े, टहनी आदि काम में ले सकते हो।
अब इस मॉडल में अलग-अलग जगहों पर पुल रखो। पृष्ठ 216। chuskit और उसका स्कूल। इस पृष्ठ पर एक चित्र पहेली दी गई है। chuskit अपनी पहिया कुर्सी पर बैठी है और दूर उसका स्कूल है। वहाँ तक जाने के अनेक रास्ते बने हुए हैं। आपको ठीक रास्ता ढूंढकर chuskit को उसके स्कूल में पहुंचाना है। Koshish Hui Kamyab. अभी आप सुन रहे थे कक्षा चार की पाठ्य पुस्तक हमारे Aas Paas का सत्ताईसवां और आखिरी पाठ। इसी के साथ यह पुस्तक भी समाप्त हुई। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.